नमस्कार। कक्षा 6 एक्सरसाइज 3.4 का प्रश्न नंबर 5 हम करने जा रहे हैं। इसमें हमें निकालना है कि पता करना है कि क्या ये संख्याएं सह अभाज्य हैं या नहीं हैं। आइए देखते हैं। सह अभाज्य निकालने के लिए पहले हम इन दोनों संख्याओं के गुणनखंड निकालेंगे। सबसे पहले देखिए 15 के गुणनखंड 1 गुना 15 होता है 15, 2 के पहाड़े में 15 नहीं आता, 3 के पहाड़े में आता है 3 5 15, तो 1 3 5 और 15, इसके अलावा 15 और किसी भी पहाड़े में नहीं जाता है। तो आइए 37 के गुणनखंड देखें। 37 है 1 गुना 37 37। हम जानते हैं कि 37 एक अभाज्य संख्या है, यानी 37 1 और 37 और किसी भी पहाड़े में 37 आता ही नहीं है, सिर्फ दो ही पहाड़ों में आता है 1 और 37 के, तो इसका और कोई गुणनखंड है ही नहीं। तो मैं ये लिख रहा हूँ 15 के गुणनखंड ये हैं 1 3 5 और 15। इसी प्रकार से 37 के गुणनखंड, तो बच्चों 37 के गुणनखंड होंगे देखिए 1 और 37। ठीक है बच्चों, अब हमें देखना है सार्व गुणनखंड। सार्व गुणनखंड, तो सार्व गुणनखंड देखने के लिए देखिए जो गुणनखंड यहाँ भी होगा और यहाँ भी होगा, तो देखिए 1 यहाँ भी है और यहाँ भी है, 3 यहाँ है लेकिन यहाँ 37 है, यहाँ 5 है यहाँ नहीं है, यहाँ 15 है यहाँ नहीं है, 37 है ऊपर 37 नहीं है। तो इस हमने देखा कि सिर्फ एक ही है जो दोनों में सार्व है और कोई भी संख्या दोनों में सार्व नहीं है और कोई भी गुणनखंड दोनों में सार्व नहीं है। इसका मतलब 15 और 37 का जो सार्व गुणनखंड आया है वह 1 आया है, इसके अलावा और कोई नहीं आया है। और हमें पता है जब दो संख्याओं का सबसे बड़ा सार्व गुणनखंड 1 हो तो इसका मतलब 15 और 37 कैसी संख्याएं हैं? सह अभाज्य संख्याएं हैं। ठीक है, जिन संख्याओं का सबसे बड़ा सार्व गुणनखंड 1 हो, उन्हीं को सह अभाज्य संख्याएं कहा जाता है। आशा करता हूं ये भाग आपको अच्छे से समझ आया होगा। धन्यवाद।